जय हिन साथियों स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने योटिप शैनल पर मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी अपने प्रिप्रेशन बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे और पूरे जीजान लगा दिये होंगे चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैट्स के ऐसे टॉप फॉर्मूलेज जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगे जिसके माध्य हम से दोस्तों अब मैट के मतलब क्विश्चन को 2 से 4 सेकेंड के अंदर विदिन 2 तो 4 सेकेंड आप सॉल्ब कर पाएंगे लेकिन उसके लिए आपको एक चीज करना होगा सबसे पहले और वो चीज क्या है आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और मैं आपको ऐसा प्रामिस करता हूँ आपसे कि इस वीडियो कोई बाद आपको कभी भी इन फॉर्मूला को एप्लाइ करने में दिक्कत नहीं होगा ये मेरा प्रामिस है और आपका प्रामिस यह होना चाहिए कि पूरे दिलो जान से इस वीडियो को पूरे मन से आप समझ तो चलिए अब अपने कंसेप्ट की और बढ़ते हैं देखे दोस्तों जो एक्जाम में हमारा टाटा स्टेल ट्रेड एपरेंटिस इसमें एक इंपॉर्टेंट चैप्टर जो हमारा मैथ में है जिसको आप सब बूलते हैं क्वेड्रेटिक एक्वेशन क्वेड्रेटिक एक्वेशन नाम का जो चैप्टर है आप लोगों को हो सकता है अपने टेंथ क्लास में जब होगा आप जब होंगे तो उस तुमें आपको हो सकता है कि आपको ये चैप्टर समझ में अच्छे से नहीं आया हो और आपका कंसेप्ट एकदम खराब है कोई बात कभी भी क्वेड्रेटिक एक्वेशन जो होता है क्वेड्रेटिक एक्वेशन जो होता है ये एक्वेशन का एक टाइप है जैसे एक्वेशन बहुत सारे होते हैं लिनियर एक लिनियर एक्वेशन होता है अपने पढ़ा होगा तो उसी तरह से ये है हमारा क्वेड्रेटिक चलिए पहला बात कर लेते हैं कि इसमें question कैसा पुछा जाएगा आप माल लिजिए पहला question अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूं मैं आपके सामने पहला question लिख रहा हूं पहला question यह है x square minus 5x minus 6 equal to 0 यह हमारा पहला question है दोस्तो quadratic equation x square minus 5x minus 6 equal to 0 question है आपसे पूछा है इसका root बताईए root का मतलब यह हुआ इसका root बताईए मतलब root मतलब कहने का यह है कि x का value बताईए x का value बताईए x का value क्या होगा x के दो root होते है quadratic equation में आपको पता है दो होते हैं तो इसका कैसे हम solve करेंगे यह important है आप समझे आप इसको एकदम जो हमारा traditional method था उसको हम लोग use नहीं करेंगे आप क्यों क्या करना मैं आपको तीन step बताऊंगा और आपको क्या करना है यह है हमारा constant constant बोलते हैं यह constant को आप लिख लिजिए तो constant क्या दिख रहा है आपको minus 6 हमें साब किसी भी question में पहले constant को लिख लेंगे step 1 में और इसको क्या करेंगे इसके x के coefficient से multiply करिए यहां पर x का coefficient क्या है 1 है बिल्कुल सही इसको 1 से multiply करेंगे तो answer क्या आएगा minus 6 बिल्कुल आसानी समझ में आ गया step 1 में यहां पर constant लिखेंगे minus 6 था minus 6 लिखा हमने और यहां पर जो हमारा x है इसके coefficient x square की coefficient से इसको कर देंगे multiplication तो answer आ गया हमारा minus 6 ठीक है step number 2 step number 2 पे देखिए step number 2 अब step number 2 में क्या करना है आपको आपको क्या करना है यह जो हमारा x है इसका coefficient कितना है minus 5 लिख लिजिए minus 5 into इसको minus 1 से multiply करेंगे हमिसा सभी तरह के question को solve कर सकता है यह step 1 में constant को 1 से multiply करेंगे और step जो हमारा 2 है उसमें इस वाले x का जो coefficient है जो minus 5 है यहां पर हमने लिखा minus 5 और इसको हमिसा minus 1 से multiply करेंगे तो answer यह दे देगा हमें minus 5 into minus 1 यह होता है 5 के equal यह होता है 5 के equal ठीक है यह होगे 5 अब आपको क्या करना है simply दूसरा जो हमारा काम है वो यह आप क्या करेंगे यह minus 6 लिख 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 ठीक है अब एक चीज़ यहां पर ध्यान रखना है कि अग अगर यह एक negative आया हमारा और एक positive आया तो जो हमारा x का value आएगा वो भी एक negative होगा एक positive होगा अगर यह दोनों number अगर positive आजाता अगर सिर्फ 6 और 5 हो जाता तो यह दोनों हमारा positive हो जाता लेकिन यहां पर आप दिख सकते हैं एक negative number है minus 6 और दूसरा है positive number ठीक है एक negative है औ हमारा जो answer आएगा दोस्तों इस condition में जो हमारा answer आएगा वो यह अगर आपका first step में मतलब step यह वाला बात हो रहा है अगर first step में negative number आता है तो एक्स का जो value होगा वो उसका जो smallest number होगा smaller number वो negative हो जाता है वो हमारा negative हो जाएगा तो उस situation के हिसाप से आप देखिए तो यह हम बोलेंगे minus 5 जो हमारा है वो क्या होगा negative हो जाएगा देखिए मैंने क्या का question हमारे पास था x square minus 5 x minus 6 equal to 0 ठीक है इसको break करना पड़ता है आप simply क्या करेंगे मैंने आपको बताया तो आपका answer कितना आया था minus 6 और दूसरा आया था 5 ठीक है तो अब आपको क्या करना है आपको third step में third step में क्या करना है दोस्तो third step में minus 6 आप देखिए आपको answer मिल चुका है कैसे अगर आप सोचिए six में से अगर हम one minus कर देंगे तो five हो जाएगा और अगर six को one से multiply कर देंगे तो six हो जाएगा तो condition क्या होता है इसको और इसको गुना करने से इन दोनों के 6 आ रहा है 6 को 1 से 6 आया और ये दुनों को जोड़ने कटाने से 5 आना चाहिए तो देखिए जोड़ने कटाने से 5 आया 6 आया ठीक है अब तो हमारा जो answer है वो हमें मिल चुका है कि एक number तो हमारा minus 1 होगा और दूसरा 6 होगा मतलब एक तो minus 1 होगा sorry एक तो minus 1 होगा और दूसरा 6 होगा ठीक है लेकिन आपको कैसे पता चला कि minus 1 होगा उस चीज़ को समझे याद रखिए कभी भी कभी अगर पहले वाले step में first step में दोस्तों first step में अगर आपका number negative आता है तो आप smaller number में negative लगाएंगे smaller number में आप negative अगर negative number आजाए तो minus 6 आया था minus 6 आया था इसलिए हम smaller number जो हमारा एक आया है उसमें minus लगा दिये ठीक है ना और दूसरा condition क्या है कि second step में second step में अगर negative आ जाए तो उस situation में आप क्या करेंगे आप करेंगे larger number में negative का sign लगा देंगे नहीं समझ माया चली दूसरा question समझते हैं अभी दूसरे वाले question में आपको पूरा clear हो जाएगा दूसरा वाला question में आपको clear हो जाएगा देखे दूसरा question लिख लेते हैं दूसरा question हमारे पास है मान लिजिए मैं लिख देता हूँ x square minus 18x plus 45 equal to 0 अब आपको x का value निकालना है आप क्या करेंगे first आप क्या करेंगे first step first step में 40 ये वाले को और ये वाले को multiply तो 45 को multiply करेंगे 1 से मतलब यहां कुछने तो 1 है तो आया 45 दूसरा step क्या है दूसरा step क्या है दोस्तो इस वाले नमबर को मतलब करना है ये rule है तो आजाएगा आपका plus 18 ठीक है तो minus 45 को हमने 1 से पहला step में multiply किया तो यहाँ 45 आया दूसरा step में यहाँ पे x का जो coefficient है minus 18 इसको minus 1 से multiply कर देना है तो आएगा 18 तो अब आपको दो नमबर मिला एक 45 और दूसरा आपको मिला है 18 अब थर्ड स्टेप लीजिए थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है ध्यान देखिए ध्यान से थर्ड स्टेप में जो आपको नमबर मिला है जो थर्ड स्टेप में आपको नमबर मिला है दोस्तों आप उसको लिखेंगे कैसे लिखेंगे अगर आप एक बार equation देख लिजिए, मैं यहां लिख रहा हूँ, x square minus 18x plus 45 equal to 0 था, था ना question, ठीक है, तो अगर आप इसको और इसको multiply करें तो 45 आना चाहिए, और जोड़ कटाओ करें तो 18 आना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, आपका answer आ चुका है, कैसे आ चुका है, वो समझिए, अ मतलब जोड़ने, गटने से 18 आना चाहिए, तो हम ऐसे भी तो कह सकते हैं, कि अगर हम 3 और 15 को जोड़ें, तो 18, अगर हम 3, मतलब 3 और अगर, sorry, sorry, दोस्तो, थोड़ी से गड़बड हो गई, अगर हम 3 और 15 को जोड़ें, तो क्या आ जाएगा, 18 आ जाएगा, अगर हम 3 और 15 को multiply करें, तो क्या जाएगा, 45 आ जाएगा, तो condition तो fulfill है, condition fulfill है, तो इसलिए हमारा जो root होगा, एक 3 होगा, और 15 होगा, लेकिन आप थोड़ा सा observe करिए, जो हमारा step 1 था, step 1 से हमें जो दो number मिला, positive यह भी था, यह भी था, अगर दोनों positive मिलता है, तो हमारा जो root आया है, दोनों positive भी होगा, लेकिन पहले step में अगर negative आ जाए, तो छोटा वाला number में हम negative sign लगा देंगे, उस situation में हम बोलते है, minus 3 और 15 है, अगर, माल लेजिए second step में, अगर जैसे 18, मतलब second step में अगर negative आ जाए, जो 18 आया था, अग हमारा बड़ा number है, मतलब 45, वो negative हो जाता, ठीक है, लेकिन यहाँ पे दोनों positive आया है, प्लस 45 प्लस 18, दोनों positive है, इसलिए हमारा जो answer आएगा, हम क्या बोलेंगे, 3 और दूसरा हमारा path 15 है, ये दो condition हमको आपको समझना है, तीन step में, अब आसाने से इसका answer निकाल सकते है, quadratic equation का, ठीक है, अब आईए हमारा दूसरे type की question को कैसे solve करना है, देखिए, तो दोस्तों, अब हमारा अपना दूसरा type का question करते है, ठीक है, ये जो हमारा type है, ये मतलब कहने का, ये जो trick होगा, वो होगा time, time and work से related, ठीक है, time and work से related, समय एवं दूरी, स्वरी, समय एवं कारिय, time and work, देखिए, time and work में जो question पिछा आएगा, वो बोलता है, अगर एक आदमी, एक आदमी किसी काम को, दस दिन में पूरा करता है, दस दिन में पूरा करता है, और, या माल लिजे, एक आदमी है, ए, ऐसे, ऐसे ले देते है, माल लिजे, एक किसी काम को, दस दिन में, ten days में complete करता है, और, बी, उसी काम को, छे दिन में complete करता है, अगर, दोनों मिल के काम करें, तो, कितने दिन में वो काम हो जाएगा, इस तरह के question पूछा जाएगा, एक किसी काम को, दस दिन में, पूरा करता है, और, बी, उसी का करें तो कितने दिन लगेंगे तो इसका ट्रिक यह है ए ए छोड़ दीजिए आप ऐसे याद रखिए एक्स और वाई को गुना कर दीजिए और एक्स और वाई को जोड़ दीजिए प्यारे दोस्तों इसी से आपको सॉल्ब हो जाएगा कैसे देखिए एक्स इसको माल तो दस और छे को जब गुना करेंगे तो आपको 60 मिलेगा नीचे में जब जोड़ देंगे एक्स और वाई को 10 और साथ को तो 16 मिलेगा अब इसको आप भागा कर दीजिए कितना हो जाएगा 16 का पाड़ा आता है तो आप कर सकते हैं s'ただ टेवल में आप अगर दिखेंगे त तो 16, 85 होता है लेकिन आपको तो कम करना है तो 16, 48 होता है ठीक है फिर point में आपका कुछ answer आएगा या इसको भी आप मान सकते है इतना days आपका answer दोनों meal की काम को रहे तो इतना time लगेगा ठीक है पहला type था ये दूसरा type देखते है time and work में दूसरा type क्या है अगर A किसी काम को अगर 10 दिन में पूरा करता है B उसी काम को 15 दिन में पूरा करता है और C उसी काम को 20 दिन में पूरा करता है तो अगर ये तीनों काम को करना चाहे एक साथ तो कितने दिल लगेंगे अगर ये तीनों काम को करे तो इसके लिए जो हमारा rule है आप इसको मानेगे इसको क्या मान यह x y plus y z plus z x और इस पे जब आप value रखे इसको solve करेंगे तो आपको answer मिलेगा answer मिलेगा 10 15 और 20 था देखते हैं कितना answer आता है चलिए तो a plus b plus c rule क्या कहता है x y z को गुना कर दिजिए और x y plus y z plus z x मैं लिक्त में थोड़ा सा मैं घस पा रहा हूँ घस घसा जा रहा है तो इसके लिए आप शामा करें क्योंकि phone पे लिखने पे बनता नहीं है ठीक है न तो देखे value रखते है x y z x था 10 y था हमारा 15 और z का value था 20 ठीक है न दोस्तो नीचे में अब क्या करना है 10 को 15 से गुना करेंगे x y को तो आएगा 150 अब y को z से करेंगे तो y z कितना है 15 और 20 तो यह हो जाएगा 300 फिर z और x x है हमारा 10 और z कितना है z है 20 तो 10 और 20 को करेंगे तो कितना आजाता है 200 आजाएगा दोस्तो उपर में तीनों को multiply करिए तो कितना हो जाएगा 15 दूने 30 300 और 3000 हजार हो गया आप खुद से try करिए नीचे में गुना करेंगे तो इसको इसको गुना करिए तो देखें simply कैसे करेंगे 3 को 2 से करेंगे तो 6 आ गया मतलब इधर करेंगे तो 60 हजार और 6 15 आचा के 90 तो 60 हजार मतलब 90 हजार हो गया और एक 0 लगा देजे तो यह हो गया इस तरह से 90 हजार एक 0 लग गया तो यहां से 3 0 यह खतम हो गया और यह 3 0 खतम हो गया ठीक है फिर यह हो गया 3 1 0 3 और यह हो जाए कितना sorry दोस्तों यह गलत हो चुका है बोले क्यों क्योंकि हमारा formula तो प्लस है न तो हम लोग तो यह गलत कर दिये हैं तो यहां पे तो प्लस हो जाएगा न और यह भी प्लस हो जाएगा इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि इतना कैसे आगी है देकिए फिर से देखिए इसके शमागा चाता हूँ आपसे तो पहला है x y z rule और नीचे में x y प्लस y z प्लस z x ठीक है आप भी ऐसा गलती ना करें इसको solve करते हैं x y z को multiply किया था हमने तो आया था 3000 और नीचे में x y को multiply किया था तो 1500 एक में आया था 300 यहां पर फिर मैं कर रहा हूँ यह प्लस हो जाएगा 1500 और यह आया था 300 और यह हो जाएगा 200 जोड़ लेते हैं दोस्तों 3000 आ गया उपर में इन तीनों का जोड़ी है 300 और 200 500, 650 आ गया 650 देखिए 1 0 और 1 0 खतम हो गया 5 से कट जाएगा देखिए इसको डिवाइट करिए 5 6 के 30 होता है 1 0 आया और नीचे में 5 एकम 5 5 तिया 15 आ गया तो 60 by 13 डेज आपका answer आ गया ठीक है यह calculation में अगर गलती है तो उसके लिए मैं भी छमाश आता हूँ ठीक है आप थोड़ा से देख लिजएगा एक किसी काम को करता है 12 दिन में और A और B मिलके उसी काम को करता है 7 दिन में तो बताएए B उस काम को कितना दिन में करता है इस बार यह पूछ लिया ठीक है ना तो ऐसे condition में आप क्या करेंगे आप बोलेंगे कि B का काम करने का जो दिन है वो निकलेगा X और Y को गुना करके लेकिन X और माइनस Y को X से माइनस को घटा करके इस फॉर्मूला में जब आप वैल्यू रखेंगे तो आपका answer फट से निकल जाएगा देखे रखते है तो 12 हमारा यह था ठीक है Y का वैल्यू दिया नहीं रखा है लेकिन आपको एक चीज़ दे रहा है दोनों कितना दिन में काम करता है साथ दिन में और यहां पर हम लिखेंगे क्या 12 प्लस Y यह हमारा सॉरी माइनस Y था तो माइनस Y अब इस चीज़ को आप सॉल्ब कर लिजिए by cross multiply करेंगे तो 12 सत्य हो जाएगा 84 12 Y उदर पहले से था यह 7 Y गया तो 12 और 7 कितना हो जाता है 19 Y हो जाएगा दोस्तों अब अगर Y का value निकालेंगे तो हो जाएगा 84 इसमें से माइनस बटा कर देंगे 19 अब इसको डिवाइट कर लिए जो आएगा उतना दिन में मतलब जो हमारा Y या भी जिसको बोलते हैं भी उतना दिन में काम को complete कर पाएगा तो यह तीन तरह के question आप easily solve कर सकते हैं चलिए दोस्तों अब अपना next trick लेते हैं next trick है series वाला मतलब यह हुआ कि कोई number अगर आप से पूछ ले guide करके sorry दोस्तों spelling लट हो गया series 9 दे दिया अब यहाँ पूछ लिया कितना होगा तो यह condition कैसे हम पता करें तो उस वाले को भी देख लेते हैं दोस्तों उस वाले question solve करने का जो जो हमारे पास trick है वो trick यह है माले जी पहले question ले लेते हैं एक छोड़ा सा question ले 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 जी question है 46 और है 62 और है 87 और है 123 दोस्तों आप point मत समझेए यह है हमारा 87 और यह है हमारा माले जी 123 और यहाँ पे हमने पूछ लिया कि बताईए क्या होगा और यहाँ पे दे दिया हमें माले जी 236 यह एक question ले लिया हमने अब देखते हैं कैसे solve करें यह जो question मारके इसका value बताना है तो अब ऐसे हमको समझ में नहीं आएगा कि क्या करें क्या करें simply आपको फटाफट क्या करना है इसका difference निकाली सारे number गा इस दोनों का difference इस दोनों का difference 46 से 62 गटाईए तो आज आएगा 12 से 6 गया 62 से 46 गटाईए तो 12 से 6 गया तो 6 आएगा और यहां पर बचा 5 5 से 4 गया तो 1 आएगा फिर 87 से 62 गटाईए 87 से 62 तो 7 से 2 गया तो 5 आया और यहां पर 2 आया ठीक है यहां पर minus करेंगे तो देखिए इससे इसको गटाई 36 आया फिर क्या करेंगे इसको इसको जब मैनस करेंगे तो कितना आना चाहिए 49 आना चाहिए है कि नहीं है 49 आना चाहिए और इसको इसको खटाएंगे तो फिर कितना जाएगा 64 आएगा कैसे वो देखिए 16, 25, 36 ये कोई pattern को follow जरूर करेगा सोला जो होता है स्क्वाइर होता है चार का स्क्वाइर होता है सोला पांच का स्क्वाइर होता है पचीज देखिए आप पचीज होता है कि नहीं होता है तो ये पांच का स्क्वाइर है ये छे का स्क्वाइर है तो ये साथ का स्क्वाइर है ये आट का स्क्वाइर है 236 से आप क्या करिए 49 घटाईए कितना आता है आप देखिए 16 से 9 गया तो कितना आएगा 7 आजाएगा 2 से 12 से 4 गया तो 8 बच गया तो 187 इसका एंसर हो जाएगा ठीक है तो मैं से उम्मीद करता हूँ इस तरह के question भी आप समझ गये बहुत बार क्या होता है pattern बनेगा या तो हो सकता है वो किसी number का square बन रहा होगा किसी number का square बन रहा होगा या किसी number का cube बन रहा होगा इस तरह से आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और इसलिए आप पता कर पाएंगे ठीक है न दोस्तो या कई बार difference मतलब उस नंबर को दो से गुना करते जाएए और एक जोड़ दिजिये तो ऐसा में भी आपको मिल जाएगा दोनों से गुना कर दिजिये एक जोड़ दिजिये तो ऐसा भी सिरीज बनता है तो कुछ-कुछ सिरीज के कंडिसन होते हैं वह आप समझ यह तो आज़ाने से सौल् कर रहा हूं कि आपको यह समझ में आया होगा तीनों ट्रिक तो अब हम बहुत जल्दी फिर से एक नए नए वीडियो में और नए ट्रिक के साथ मिलते हैं तब तक आप इस ट्राइप के क्वेश्चन को सॉल्व किजिए इस ट्रिक का यूज़ करते हुए और इसका क्वेश पढ़ाई करते रहिए और अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ाईए थैंक्यू